अक्सर ये सवाल है जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता रहा है, सामने आता रहा है कि हमेशा चाहे केस महिलाओं के द्वारा डाला जाए यानी कि पत्नियों के द्वारा डाला जाए या फिर पुरुष यानी कि पतियों के द्वारा डाला जाए, उन केसों के अंदर ज़्यादातर सुनवाई है जो महिलाओं यानी कि पत्नियों की होती है, पुरुष यानी कि पतियों की कोई नहीं सुनता है। तो आज मैं प्रैक्टिकली आपको बताने वाला हूँ कि क्या ऐसा होता है या फिर नहीं होता है और ये जो माननीय Supreme Court का Judgement है इसके अंदर क्या कहा गया है। इसमें देखो विशेष रूप से आपको हेडिंग से पता चल गया होगा कि ऐसी पत्नियों का घर में रहने का और मेंटेनेंस लेने का कोई अधिकार नहीं होता है। तो कैसी पत्नियों को ये अधिकार नहीं मिलता है, यही पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, आपके फायदे का 100% वीडियो है, इसलिए आपको अंत तक पूरा वीडियो देखना है। आधे अधूरी वीडियो से कोई भी जानकारी नहीं समझ में आती है। तो पहले आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को देखने के बाद में आपको शेयर भी करना है। आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra और आज के वीडियो में क्लियर करने वाला हूं कि अगर पत्नी के साथ में रियल में गलत होता है, यानी कि गलत अगर उनके ससुराल पक्ष के द्वारा पत्नी के साथ में किया जाता है और उन सभी के एविडेंस अगर उस पत्नी के पास में है, विटनेस उस पत्नी के पास में है और रियल में अगर ऐसी घटना होती है और इन सभी को अगर वो पत्नी साबित कर देती है तो बिल्कुल कानून का पूरा पूरा साथ है जो पत्नी को मिलता है। यानी कि पत्नी जो भी एक्ट के तहत वो केस डालती है उसका पूरा उपयोग वो उठाती है और पूरा फायदा उसको मिलता है, यानी कानून का पूरा साथ उसको मिलता है। और पति यहाँ पे गलत करता है, यानी कि पति पक्ष के द्वारा जब गलत किया जाता है तो 100% उनको पनिशमेंट भी मिलती है। पर यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि क्या हर एक केस के अंदर अगर पत्नी ये बातें लिखवाती है, कोई भी बात अगर बोलती है, तो क्या पत्नी की सुनवाई होती है? पर यहाँ पे मैं प्रैक्टिकली प्रेजेंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग क्लियर कर देता हूँ कि आजकल क्या हो रहा है। आजकल ऐसा होता है कि अगर पत्नी झूठा केस दायर करती है और उसके एविडेंस विटनेस अगर उस पत्नी के पास में नहीं है और वो अगर उस केस के तहत, उस एक्ट के तहत अगर फ़ायदा उठाना चाहती है, जो डालना चाहती है या फिर डाल रखी है, तो बिल्कुल भी उसको फ़ायदा है जो नहीं मिलेगा। ये 100% रियल है, क्योंकि यहाँ पे एविडेंस और विटनेस के आधार पे ही प्रेजेंट जो डिसीजन है वो आते हैं। तो यहाँ पे अगर पति निर्दोष है तो निर्दोष ही रहेंगे, उनको यहाँ पे घबराने की आवश्यकता नहीं है, उनको कोई नुकसान यहाँ पे नहीं होने वाला है। उल्टा अगर झूठा केस पत्नी डालती है तो उसको ही नुकसान होने वाला है। तो यहाँ पे मेन टॉपिक क्या है? मेन टॉपिक ये है कि ऐसी पत्नी का निवास का अधिकार नहीं होगा, घर में रहने का अधिकार नहीं होगा और दूसरा वो मेंटेनेंस भी नहीं ले सकती है। तो कैसी पत्नी नहीं ले सकती है? जैसे पत्नी डीवी का झूठा केस करती है, डोमेस्टिक वायलेंस का झूठा केस करती है, वो आरोप लगाती है कि मेरे ससुराल पक्ष ने, पति पक्ष ने मेरे साथ मार पिटाई की, प्रताड़ना की, डोरी की डिमांड की, मुझे घर से बाहर निकाल दिया, मुझे खाना नहीं देते थे, गलत व्यवहार करते थे, तो ये सारे आरोप अगर वो लगाती है तो यहाँ पे उसको उस केस के अंदर साबित करना होगा, उसको एविडेंस विटनेस है जो उस केस के अंदर दिखाने होंगे, कोर्ट को कन्विंस करना होगा, समझाना होगा अगर कोर्ट के समझ में आता है। और यहाँ पे रियल में अगर उसके साथ में ऐसी घटना होती है तभी उसको इस एक्ट के तहत है जो फ़ायदा मिल पाएगा, यानी कि डीवी एक्ट के तहत वो जो भी फ़ायदा उठाना चाहती है वो उसको मिल पाएगा, चाहे वो रेजिडेंस राइट हो या फिर मेंटेनेंस हो। माननीय Supreme Court ने इस Judgement के तहत जो साफ क्लियर कर दिया है कि अगर पत्नी झूठे आरोप लगाती है इस एक्ट के तहत, डीवी एक्ट के तहत, और उन सभी आरोपों को अगर वो साबित ही नहीं कर सक रही है और यहाँ पे अगर वो रेजिडेंस राइट या फिर मेंटेनेंस लेना चाहती है तो बिल्कुल भी उसको उस घर के अंदर रेजिडेंस राइट यानी कि निवास का अधिकार नहीं मिलेगा और दूसरा वो मेंटेनेंस भी नहीं ले सकती है। तो यहाँ पे इस तरीके से उस पत्नी को झूठा केस डाल के बिल्कुल भी फायदा नहीं मिलेगा। ऐसी पत्नी है जो कोई भी अधिकार इस तरीके के नहीं ले सकती है। तो ये Judgement बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस Judgement का लिंक है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।